हे my YouTube family, सभी को मेरा नमस्कार। तो स्वागत है मेरे नए टॉपिक पे। तो आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो है भक्ति काल से ही रिलेट, जिसमें हमें ज्ञानाश्रय और प्रेमाश्रय पढ़ना है। ये सिलेबस मतलब हर ये आप पीजी में भी पढ़ सकते हैं, बीए में भी, आगे भी चल के आपको काम आ सकता है। पर मैं सिलेबस जो यहाँ पे कंप्लीट करा रही हूँ लाइन बाय लाइन, वो हमारा सिलेबस हो गया आपका बीए का। बीए में I think first semester में है ये भक्ति काल। आपको आगे भी जाके इससे रिलेट पढ़ना है, पीजी में भी आपको पढ़ना, तो हर किसी के लिए वीडियो बहुत काम मतलब यूज़फुल है। तो ये टॉपिक जहाँ भी पूछता है तो आप मेरा वीडियो पूरा एंड तक देखिए और बहुत अच्छे से आपको समझ में आने वाला है। मैं बिल्कुल अपने भाषा में अच्छे तरीके से समझाऊंगी। तो चलिए, ज्ञानाश्रय और प्रेमाश्रय हमें पढ़ना है, तो पहले हम ज्ञानाश्रय क्लियर करते हैं। इसी वीडियो में दोनों ही क्लियर करेंगे, उसके बाद प्रेमाश्रय क्लियर करेंगे। तो जैसे कि ज्ञानाश्रयी शाखा यहाँ है, तो इस शाखा के भक्त कवि निर्गुणवादी थे और नाम की उपासना करते थे। मतलब जो ज्ञानाश्रयी के जो भक्त लोग थे, जो कवि लोग थे, जो ज्ञानाश्रयी को मानते थे, जो इसके अंतर्गत रहते थे, वो लोग निर्गुण थे और ये नाम की उपासना करते थे। मतलब कोई भी भगवान को ये उनके नाम से सिर्फ जानते थे कि हाँ, जैसे कि मान लीजिए एग्जाम्पल देते हैं कि कोई भगवान राम भगवान है, ठीक है, तो राम राम नाम से जपते थे, नाम मन से तन से अपना उनको याद करते थे, वो भक्ति भावना रखते थे, प्रेम रखते थे, लगाव रखते थे। उनकी कोई रूप रेखा भगवान को नहीं देते थे, या उनकी कोई जैसे कि मूर्ति पूजा, उनका कोई मूर्ति नहीं बनाते थे कि हम ये फल चढ़ाएंगे, हम वो फूल चढ़ाएंगे, ये माला चढ़ाएंगे तो भगवान प्रसन्न हो जाएंगे। ऐसा उन लोगों का मानना नहीं था ज्ञानाश्रय शाखा वाले, जिसको हम निर्गुण भी बोल सकते हैं। अगर आपसे पूछा जाए ज्ञानाश्रय शाखा और प्रेमाश्रय शाखा लिखिए तो आप यही चीज़ लिखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए सगुण निर्गुण, निर्गुण मतलब ज्ञानाश्रय और सगुण मतलब प्रेमाश्रय। अगर निर्गुण काव्यधारा पूछे कि निर्गुण शाखा या निर्गुण काव्यधारा के बारे में लिखिए तो आप सेम यही लिखिएगा। मतलब क्वेश्चन आपको घुमा फिरा के दे सकता है, पर आंसर सेम ही होगा, ठीक है। फिर है वही बताया जा रहा है कि इसमें नाम की उपासना करते हैं, गुरु को वे बहुत सम्मान देते हैं और जाति पाति के भेदों को अस्वीकार करते हैं। मतलब वो जो उनका गुरु होते हैं, जैसे कि मान लीजिए मैं किसी का शिष्य है, हम कोई मुझको ये सारी चीज़ का ज्ञान दे रहा है कि कौन सा भगवान हम लोगों के लिए अपने जाति के बारे में, धर्म के बारे में, हर कुछ का जो हमें ज्ञान दे रहा है संसार के बारे में, तो उसको उस समय के लोग गुरु मानते थे, ठीक है। और उस गुरु के जो शिष्य लोग होते थे वो बहुत सम्मान करते थे, भगवान का दर्जा देते थे, अपने गुरु को इज्जत करते थे। वो जो बोल दिए मतलब बोल दिए, गुरु जो रास्ता पे हमें चला रहे उसी रास्ता पे हमें चलना है, ऐसा उनका मानना रहता था। और ये जो जाति पाति होता था ना कि ये जात का है, वो जात का, ये जात का, इस भगवान को पूछता है वो, तो वो लोग में ये सब अंधविश्वास था और ये लोग इस चीज़ को स्वीकारते नहीं थे। फिर है व्यक्तित्व साधना पर वे बल देते थे, मतलब व्यक्तित्व जो साधना होता है मतलब लोगों की भावना को वो ज़्यादा बल देते थे। मिथ्या आडंबरों और रूढ़ियों का वे विरोध करते थे। जो झूठा आडंबर लोग रहता था, रूढ़ियों लोग जो लोगों को लूटता था, अंधविश्वास में रखता था, ये ये सब चीज़ों के ये लोग विरोध में थे। कौन लोग? तो ज्ञानाश्रय शाखा या निर्गुणवादी लोग, ठीक है। फिर है, लगभग सब संत अनपढ़ अनपढ़ थे, परंतु अनुभव की दृष्टि से समृद्ध थे। मतलब कि जितने भी संत लोग थे ना, वो लोग एजुकेशन जैसे कि आज हम लोग पढ़ रहे हैं, बीए कर रहे हैं, डिग्री ले रहे हैं, वो सब उन लोगों का उस समय नहीं था। पर उन लोगों के पास क्या था कि अनुभव की दृष्टि बहुत ज़्यादा थी। वो लोग कोई भी चीज़ को अनुभव करके उसके बारे में पता कर लेते थे क्या सही है क्या गलत है, मैं संसार के लिए क्या अच्छा, सब वो अनुभव कर लेते थे अपनी सृष्टि से, ठीक है। आप लोग को थोड़ा सा बीच में पहले शोर थोड़ा मिला होगा, उसके लिए माफ़ी चाहूँगी। थोड़ा यहाँ घर किसी घर के बगल में कुछ काम हो रहा है इसलिए आवाज़ आ रहा है, तो थोड़ा इग्नोर कीजिएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। उसके बाद है, प्राय सब सत्संगी थे और उनकी भाषा में कई बोलियां का मिश्रण पाया जाता है, इसलिए इस भाषा को सद्दू कक्कड़ी कहा गया है। मतलब कि ज्ञानाश्रय में जो भाषा का प्रयोग होता था, ठीक है, लोग जो उस भाषा में बोलते थे या लिखते थे, लिखित जो भी था, तो उन लोग का भाषा एक नहीं था। कोई संत एक ही भाषा को नहीं बोलता था या एक ही उसको भाषा नहीं आता था, मिक्स था, कोई कुछ है कोई कुछ है, कहीं पे कुछ और भाषा मिक्स हो गया, कहीं पे कुछ और, तो इस तरह से मिक्स भाषा हो गया। तो जिसका नाम जो दिया गया वो दिया गया सधुक्कड़ी भाषा का नाम दिया गया, ठीक है। साधारण जनता पर इन संतों की वाणी का जबरदस्त प्रभाव पड़ा। मतलब जो साधारण जनता, जो संत ये सब कुछ गुरु वगैरह नहीं है, जो जैसे कि नॉर्मल लोग होता है, जैसे कि हम ही लोग हैं नॉर्मल को ज़िंदगी जी रहे हैं, कोई हमसे कोई गुरु जिसको कुछ ज्ञान है, तो वही साधारण लोग जो था उस समय का, उन लोगों पर क्या हो रहा था कि ये सब वाणी का जो वो लोग बोलता था उनका ज़बरदस्त प्रभाव पड़ रहा था। इन संतों में प्रमुख कबीरदास थे। और ज्ञानाश्रय का अगर आपसे पूछा जाए कि प्रमुख कवि कौन थे, इसके मुख्य कवि कौन थे, तो आपको एक लाइन में याद रखना कबीरदास थे, ठीक है, ज्ञानाश्रय के और निर्गुणवादी के भी, दोनों का क्वेश्चन एक ही आंसर होगा। तो इनके जो प्रमुख संत थे वो कौन थे? कबीरदास थे। अन्य मुख्य संत कवियों के नाम हैं नानक, रैदास, दादू दयाल, सुंदरदास तथा मलूक दास, ठीक है। तो जैसे कबीरदास तो प्रमुख हो गए, और जो अन्य संत कवि थे ये ज्ञानाश्रय बोले या निर्गुणवादी के, वे थे आपका नानक, रैदास, दादू दयाल, सूरदास तथा मलुक दास। फिर है प्रोफेसर महावीर शरण जैन ने निर्गुण भक्ति के स्वरूप के बारे में प्रश्न उठाए हैं। मतलब प्रोफेसर जो थे महावीर शरण जैन, वो वो जो है वो निर्गुण भक्ति के स्वरूप के बारे में प्रश्न उठाए। मतलब जो निर्गुण भक्ति लोग को मानता था उसमें कुछ वो उनका कुछ कंफ्यूजन रहा होगा, कुछ भी रहा होगा, तो वो प्रश्न उठाए तथा प्रतिपादित किया है कि संतों की निर्गुण भक्ति का अपना स्वरूप है जिसको वेदांत दर्शन के संदर्भ में व्याख्यायित नहीं किया जा सकता। मतलब मतलब इसमें ये प्रोफेसर महावीर जो है वो कुछ प्रश्न उठाए और परि, परिपादित किए, मतलब लोगों तक ये बात को बताएं और सूचना दिए कि निर्गुण भक्ति का अपना स्वरूप है। जो निर्गुण भक्ति है उसका अपना स्वरूप है, उसमें कोई दर्शन संदर्भ में व्याख्यायित नहीं है, मतलब उसको हम ना देख सकते हैं ना उसका हम रूपरेखा कल्पना कर सकते हैं, बस वो निराकार है, उसे हम बस महसूस करते हैं, कर सकते हैं, अनुभव कर सकते हैं। ऐसा है हमारा निर्गुण या gyanasray शाखा। तो है उनके स, उनके शब्द है उनके शब्द है भक्ति या उपासना के लिए गुणों की सत्ता आवश्यक है। मतलब भक्त किसी चीज़ के हमें भक्ति करने के लिए उसको, उसकी उपासना, उसके बारे में हमेशा रट लगाने से लगाने के लिए जो है उसको गुणों की सत्ता आवश्यक है। मतलब उसका क्या गुण है उसकी सच्चाई हमें जानना बहुत आवश्यक है, तभी हम उसके बारे में उपासना कर सकते हैं या उसके भक्ति भावना में हम लीन हो सकते हैं। ब्राह्मणों के सगुण स्वरूप को आधार बनाकर तो भक्ति उपासना की जा सकती है, किंतु जो निर्गुण निर्गुण एवं निराकार है उसकी भक्ति किसी प्रकार संभव संभव है। मतलब क्या बोला जा रहा है कि सगुण स्वरूप को आधार बनाकर तो भक्ति उपासना की जा सकती है, मतलब सगुण रूप वाला जिसमें हम मूर्ति बना दिए, ठीक है, और मूर्ति के पास बैठ के पूजा कर सकते हैं, उसको हम कल्पना कर सकते हैं कि भगवान ऐसे हैं, या, या कृष्ण भगवान है तो उनके मोर लगे हुए हैं, राम भगवान है तो उनके तीर धनुष है, जो सगुण वाले मानते हैं, तो हम उसकी कल्पना कर सकते हैं, उपासना कर सकते हैं, उनकी भक्ति को समझ सकते हैं। लेकिन जो निर्गुण वाले हैं ना, वो आख्यान किस प्रकार किया जा सकता, मतलब जो उसकी भक्ति है उपासना की जाती है, किंतु जो निर्गुण एवं निराकार है उसकी भक्ति किस प्रकार संभव है। मतलब लोग क्वेश्चन है यहाँ पे कि जिसका सगुण हो तो वो तो समझ में आ गया, पर जो निर्गुण है वो कैसे भक्ति को अपना प्रकार करे, भक्ति भावना किस तरह से वो दिखाए। तो निर्गुण के गुणों का आख्यान किस प्रकार किया जा सकता है, गुणातीत में गुणों का प्रवाह किस प्रकार माना जा सकता है, जो निरालंब है उसको आलंबन किस प्रकार बनाया जा सकता है, जो अरूप है उसको रूप की कल्पना।
किस प्रभाव संभव है? ये सारे प्रश्न कौन उठा रहे थे? जो प्रोफेसर थे वो, कि सगुन का तो हम कर सकते हैं भक्ति उपासना ऐसे चाहे वैसे, पर निर्गुण का कैसे कर सकते हैं? तो वही ये इतने सारे प्रश्न उठा रहे हैं। जो रागातीत है उसके प्रति रोगों का अर्पण किस प्रकार किया जा सकता है? रूपातीत से मिलने की उत्कंठा क्या औचित्य हो सकता है? जो नाम से भी अतीत है उसके नाम का जप किस प्रकार किया जा सकता है? शास्त्रीय दृष्टि से उपयुक्त सभी प्रश्न निर्गुण भक्ति के स्वरूप को ताल ठोक कर चुनौती देते हुए प्रतीत होते हैं। मतलब ये सारे प्रश्न प्रोफेसर कर रहे हैं, जो कि शास्त्रीय की दृष्टि से उपयुक्त सभी प्रश्न जो है वो निर्गुण भक्ति को स्वरूप को ताल ठोक कर चुनौती दे रहा है ये सारे प्रश्न का उत्तर देने के लिए। तो कबीर आदि संतों की दार्शनिक विवेचना करते समय आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने यह मान्यता स्थापित की कि उन्होंने निराकार ईश्वर के लिए भारतीय वेदांत का पल्ला पकड़ा है। इस संबंध में जब हम शांकर अद्वैतवाद एवं संतों की निर्गुण भक्ति के तुलनात्मक पक्षों पर विचार करते हैं तो उपयुक्त मान्यता की सीमाएं स्पष्ट हो जाती है। मतलब इतने सारे जो प्रश्न पूछे गए, जो एक प्रोफेसर के द्वारा और भी किसी के जहन में ये सारे प्रश्न रहे होंगे, तो तो ये था हमारा ये gyanasray शाखा, जिसमें बहुत सारे प्रश्न रहे कि कैसे क्या करते होंगे, तो ये सारी चीज़ें थी इसमें। तो अब हम देखेंगे प्रेमाश्रयी शाखा या सगुन उसको बोल सकते हैं, सगुन काव्य धारा। तो चलिए देखते हैं। प्रेमाश्रयी शाखा में है कि मुसलमान मुसलमानंद सूफी कवियों की इस समय की काव्य धारा को प्रेम मार्गी माना गया है। मतलब कि जो मुसलमान सूफी कवि लोग थे, तो इस समय की जो काव्य धारा थे वो प्रेम मार्गी बना गया, माना गया। जो भी काव्य धारा जो लिखी जा रही थी, बताई जा रही थी, वो प्रेम के माध्यम से बताई जा रही थी, ठीक है। इसलिए इसे क्या प्रेम मार्गी माना गया। तो किन के द्वारा ये कवि लिखी जा रही थी? तो मुसलमान सूफी कवियों, ठीक है। इस समय की काव्य धारा को मतलब प्रेम मार्ग, प्रेम मार्गी माना गया। उस समय की प्रेमाश्रय के समय जब थी, जो उस समय की काव्य धारा थी, वो एक प्रेम मार्ग माना गया। लोग प्रेम मार्ग के द्वारा अपनी कवि धारा को लिख रहे थे या एक दूसरे से पहुंचा रहे थे, ऐसा कुछ था। क्योंकि प्रेम में ईश्वर प्राप्त होते हैं, ऐसी उनकी मान्यता थी। मतलब प्रेमाश्रय शाखा वाले जो थे उनकी ऐसी मान्यता थी कि प्रेम से ही हमें ईश्वर प्राप्त होते हैं। ईश्वर की तरह प्रेम भी सर्वव्यापी तत्व और ईश्वर का जीव के साथ प्रेम का ही संबंध हो सकता है। मतलब जो प्रेम है वो ईश्वर, प्रेम से हम ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं। फिर ईश्वर की तरह प्रेम भी सर्वप्राप्ति तत्व है, मतलब ईश्वर की तरह ही प्रेम है।
और ईश्वर का जीव के साथ प्रेम का ही संबंध हो सकता है। और जो भगवान है वो उस उनका संबंध किससे हो सकता है? तो जीव के साथ। तो जीव में कौन सा हर जीव आ गया, हम भी आ गए, जो जानवर है, छोटे छोटे कीड़े जिसमें जान है, तो वो सारे से जितना भी सब जीव है वो भी एक तरह से भगवान से संबंधित है। ये उस समय प्रेम शाखा वाले लोगों का मानना था। फिर यह उनकी रचनाओं का मूल तत्व है और उनकी जो रचनाएँ थे इसका वो मूल तत्व थे, तो क्या? तो प्रेम। उन्होंने प्रेम गाथाएँ लिखी है। ये प्रेम कथाएँ फारसी की मसनवियों की शैली पर रची गई है। मतलब कि उस समय जो वो प्रेम कथाएँ लिखते थे, ये वो प्रेम कथाएँ कैसे होती थी? तो फारसी की मसनवियों शैली पर रची गई है, ठीक है, फारसी वाले लोगों की तरह फारसी में लिखी गई है। इन गाथाओं की भाषा अवधी है और इनमें दोहा, चौपाई, छंदों का प्रयोग हुआ। और इन जो वो भाषा में लिखते थे ये प्रेम गाथाएँ, वो फारसी जो शैली अपना बना के लिखते थे वो शैली थी फारसी टाइप्स वाली, लेकिन जो लिखते थे वो भाषा क्या थी? अवधी थी और इनमें दोहा, चौपाई, छंदों का भी प्रयोग होता था। मुसलमान होते हुए भी उन्होंने हिंदू जीवन से संबंधित कथाएँ लिखी। वो वो जो सूफी कवि लोग थे वो लोग मुसलमान थे, लेकिन उन्होंने मुसलमान होते हुए भी हिंदू जीवन से संबंधित कथाएँ लिखी थी। खंडन मंडन में ना पड़कर इन फ़कीर कवियों ने भौतिक प्रेम के माध्यम से ईश्वरीय प्रेम का वर्णन किया। और ये लोग मतलब कि हिंदू मुस्लिम को तोड़ तोड़ने का या खंडन मंडन जो बोला जा रहा है यहाँ पे, मतलब बिछाड़ बिछाड़ने का ना प्रयास कर कर बल्कि पकड़ कर इन इन फ़कीर कवियों ने भौतिक प्रेम के माध्यम से ईश्वरीय प्रेम का वर्णन किया। वो जो अपना ईश्वर का वर्णन किया वो भौतिक प्रेम से ईश्वर का वर्णन किया। हर छोटे छोटे चीज़ को लेकर उन्होंने लिखी है, उसमें उसका उससे अपने ईश्वर को संबोधित किया, अपना प्रेम को दिखाया। ऐसा था उनका उस टाइम की गाथाएँ। फिर है ईश्वर को मासुक माना गया है। प्राय प्रत्येक गाथा में कोई राजकुमार किसी राजकुमारी को प्राप्त करने के लिए नाना विध कष्टों का सामना करता है, विविध कष्ट कष्टियों से पार होता है और तब जाकर मासूक को प्राप्त कर सकता है। मतलब इसमें प्रत्येक गाथा में कोई राजकुमार है और वो किसी राजकुमारी को प्राप्त करने के लिए नाना विधि कष्टों का सामना करता है। मतलब कि कोई भी गाथा है उसमें ये इस तरह से माध्यम उन लोगों का गाथा में होता था। कुछ गाथा में कोई राजकुमार होता था, राजकुमारी होता था, तो उसको पाने के लिए राजकुमारी को, उन्हें राजकुमार लोग को बहुत कष्ट करना पड़ता था, ठीक है, करना पड़ता था। और विविध कष्टियों को से पार होता और तब जाकर मासूक को प्राप्त कर पाता। मतलब विभिन्न कष्टदायक चीज़ों से उन्हें गुजरना पड़ता था, पार करके फिर वो अपने राजकुमारी को प्राप्त कर पाते थे। ठीक है, फिर इन कवियों में मलिक मोहम्मद जैसी प्रमुख है। और इन कवि जो प्रेमाश्रयी शाखा का अगर पूछा जाए कि कवि कौन प्रमुख है तो उसका आंसर होगा मलिक मोहम्मद जायसी, जो कि बहुत सारे प्रेम गाथाएँ लिखी है, जिसमें प्यार मोहब्बत वाला सीन होता है ना, अपना भाषा में समझे तो वही है प्रेम शाखा। आप यहाँ पे ईजिली मैं समझाती हूँ, आप इसको शायद मेरे से थोड़ा मिस्टेक हो गया, बहुत दिन से मैं ये चीज़ रिपीट नहीं कर रही थी, इसलिए थोड़ा मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई मुझे, तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगी कि ये सगुन से थोड़ा बहुत मिलता जुलता है, पर ये सगुन पासक नहीं है। सगुन में है मूर्ति पूजा, जिसको हम रूपरेखा करते हैं, वो है सगुन हमारा शाखा। पर हाँ, वो जो फर्स्ट वाला था ना हमारा ज्ञानाश्रय जिसमें निर्गुण, वो सही है, वो बिल्कुल सेम टू सेम है। पर प्रेम शाखा में इसमें है आपका प्यार मोहब्बत वाला ये दिखाया गया है, भक्ति भावना कि प्यार से ईश्वर को प्राप्त करते हैं, वो जो एक फीलिंग होता है हमारा जब किसी से प्यार होता है, वो सारी चीज़ किसमें बारे में बताया गया, बस प्रेम के बारे में। और सगुन के बारे में ना तो हमारा सगुन काव्यधारा अलग होता है। चलिए वो आपका क्लियर हो गया होगा। तो इसका जो प्रमुख क्लियर है, सॉरी लेखक है या प्रमुख जो कवि है वो मलिक मोहम्मद जैसी है। और आपका पद्मावत महाकाव्य इस शैली की सर्वश्रेष्ठ रचना है। ये मैं खुद बोलने जा रही थी पर यहाँ पे लिखा हुआ है। मलिक मोहम्मद जैसे जैसे ही ने पद्मावत का रचना किया है, जो कि बहुत ही मतलब हेवी लव स्टोरी है। आप लोग फिल्म भी देखे होंगे पद्मावत। ये पद्मावत आपको आगे जाके पढ़ना भी है, सिलेबस में है पद्मावत पढ़ने के लिए। तो ये जो इसकी शैली सर्वश्रेष्ठ रचना मानी जाती है प्रेम शाखा की। अन्य कवि में प्रमुख है मंझन, कुतुबन और उस्मान। मलिक मोहम्मद जैसे तो मेन हो गए, पर इसके साथ साथ और जो कवि है वो है मंझन, कुतुबन और उस्मान। तो, तो ये था हमारा प्रेमाश्रयी शाखा। आई होप आप लोगों को वीडियो समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा। इस वीडियो में मैं खुद, मुझे लग रहा है थोड़ा बहुत मेरे से भी मिस्टेक हुआ है, तो बहुत मेहनत लगता है भाई एक वीडियो बनाने में, तो फिर से इसको हटाना, फिर से रिपीट करके बनाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो थोड़ा सा आप लोग भी मैनेज कर लीजिए कि थोड़ा सा मिस्टेक हो गया कहीं कहीं पे, मिस्टेक क्या मतलब बोलने में थोड़ा सा हो गया कि प्रेमा सर हमको थोड़ा अफसोस भी लग रहा है कि हम कैसे मिस्टेक कर दिए, पर कोई बात नहीं, हम भी इंसान है, हो जाता है। आप लोग उतना इग्नोर कर ही सकते हैं, इतना सारा बहुत सारा प्यार दीजिए ये सारी चीज़ को इग्नोर करके। और नेक्स्ट किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट एक अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।